सो हेलो गाइस, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम हमारे sahitya sagar के स्टोरी के पोर्शन में जो संदेह नाम का हमारा चैप्टर है, हम आज उसे करने जा रहे हैं। ओके, अब ये जो चैप्टर है ये बेसिकली एक एक्टिव वॉइस में लिखा हुआ कहानी है। इसमें एग्जैक्ट वर्ड्स जो बोले जाते हैं किसी आदमी के द्वारा, उस टाइप से ये लिखा हुआ है। ये कोई डिस्क्रिप्टिव नहीं है कि इसमें किसी चीज़ के होने के बारे में बताया गया हो। यहाँ पे जो डिस्क्रिप्टिव पोर्शन है वो बहुत थोड़ा सा है और जो मैक्सिमम पोर्शन है वो हमारा एक्टिव वॉइस में है, ठीक है। और ये जो स्टोरी है ये नाइन टेन में होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए, ये मुझे ठीक से नहीं पता है, क्योंकि ये नाइन टेन के लेवल का स्टोरी नहीं है, ये इलेवन ट्वेल्व के लेवल का स्टोरी है। तो इस स्टोरी को अगर इलेवन ट्वेल्व में दिया जाता तो काफ़ी अच्छा रहता, क्योंकि ये, ये मेरा मानना है। लेकिन अब हम तो कुछ कर नहीं सकते क्योंकि वो सिलेबस तो काउंसिल का है। तो हम बस यही कर सकते हैं कि ये जो चैप्टर है इसको समझ, इसको समझने की कोशिश करें, ठीक है। अब ये जो हमारा चैप्टर है इसमें सबसे पहले हमें अपना जो, जो, जो कैरेक्टर्स इसमें होगा हमें वो देखना होगा। तो ये जो चैप्टर है इसका नाम है संदेह। अब संदेह का मतलब क्या होता है? किसी के ऊपर में डाउट करना, किसी के ऊपर में शक करना, उसे हम लोग संदेह करना कहते हैं, ठीक है। संदेह का मतलब होता है शक, किसी के ऊपर में शक करना, ये संदेह करना कहलाता है। अब ये जो हमारा कहानी है इसका मतलब, इसका जैसे टाइटल है संदेह, तो वैसे ही इसका थीम भी संदेह ही है। इसमें जितने भी कैरेक्टर्स हैं वो, वो थोड़े ना थोड़े तरीके से एक दूसरे के ऊपर में संदेह करते रहते हैं। एक आदमी का थोड़ा सा संदेह दूसरे पे हमेशा रहता ही है, ठीक है। अब ये जो हमारा मेन जो इसका कैरेक्टर है उसका नाम है रामनिहाल। ओके, रामनिहाल हमारा मेन कैरेक्टर है जो कि एक जवान, जो कि एक जवान आदमी है, ठीक है। और रामनिहाल के बाद जो हमारा सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है वो है श्यामा, ठीक है। अब श्यामा जो थी वो एक मकान मालकिन थी और रामनिहाल श्यामा के यहाँ एक किराएदार था। रामनिहाल श्यामा के एक घर पे किराए पे रहता था और श्यामा जो थी वो विधवा थी, she was a widow. उसके पति का मौत हो गया था तो वो अब विडो थी और रामनिहाल श्यामा के यहाँ पे रहता था। और एक कैरेक्टर है जिसका इसमें बस हमें थोड़ा सा ही दिखाई देता है, वो इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, उसका मैं नाम भूल गया, मैं एक बार आपको देख के बताता हूँ।
किशोरी। तो एक कैरेक्टर है जिसका नाम है किशोरी। अब ये किशोरी कौन है? किशोरी श्यामा के यहाँ पे एक नौकरानी थी, ठीक है। तो ऑल्दो किशोरी के बारे में हमें जानने की ज़रूरत नहीं है, हमें मेनली जानना है रामनिहाल के बारे में और श्यामा के बारे में। अब इन दोनों को छोड़ के और दो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं यहाँ पे, जिसमें से एक का नाम है मोहन। I guess Mohan ही नाम होगा, मुझे नाम नहीं याद रहते, मैं एक बार दिखा लेता हूँ, जस्ट अ सेकेंड। हम्म, एक का नाम है मोहन, ठीक है, और मोहन की पत्नी है जिसका नाम है मनोरमा, ठीक है। और, और एक कैरेक्टर है जिसका नाम है ब्रज किशोर, ब्रज किशोर, ठीक है। तो ये हमारे स्टोरी के मेन मेन कैरेक्टर्स हैं। मेन कैरेक्टर हमारा राम निहाल है, फिर राम निहाल के बाद जो हमारा सेकंड मेन कैरेक्टर है वो है श्यामा, फिर है किशोरी जो कि इस कैरेक्टर में बस थोड़े से टाइम के लिए होती है। अब राम निहाल और श्यामा के जैसे ही दो और मेन कैरेक्टर्स हैं, एक है मोहन एंड एक है मनोरमा। मोहन और मनोरमा आपस में पति पत्नी है, और ये जो मोहन है ये थोड़ा सा मेंटली डिस्टर्ब्ड आदमी है, मतलब कहीं पे भी कुछ भी बोलने लग जाता है, थोड़ा सा इसको मेंटल डिस्टर्बेंस है। और ब्रज किशोर जो है वो राम निहाल का बॉस है, ठीक है। ब्रज किशोर जो है वो राम निहाल का बॉस है, और मोहन और ब्रज किशोर जो है वो आपस में एक रिलेशन में है, मतलब आप वो, आप वो मत समझिएगा, ठीक है। यहाँ पे रिलेशन का मतलब है कि वो दोनों एक दूसरे को जानते हैं या फिर वो दोनों शायद दूर के रिश्तेदार होंगे, असली रिश्ता क्या है वो यहाँ पे बोला गया नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा संदेह है जिसमें Ram Nihal main character, Shyama second most character, Mohan और मनोरमा पति पत्नी है, और ब्रज किशोर राम निहाल का बॉस और वो रिश्तेदार है मोहन का। अब इस कहानी का मेन जो अगर मैं समराइज तरीके से बोलूँ तो क्या होता है कि राम निहाल जो है, राम स्टार्टिंग में क्या होता है कि राम निहाल के पास मनोरमा की एक चिट्ठी आती है जिसमें मनोरमा राम निहाल को अपने पास बुला रही होती है, उसको कोई हेल्प चाहिए था। अब राम निहाल जो है वो श्यामा से एक तरफा प्यार करता था, जिसे वन साइडेड स्टोरी कहते हैं। तो राम निहाल जो है वो श्यामा से प्यार करता था और वो थोड़ा बहुत उसके अंदर में मनोरमा के लिए भी फीलिंग्स थी। ये हो, ये बहुत लोगों के केस में होता है, ठीक है। एक मोबाइल में दो सिम कार्ड होते हैं।
तो राम निहाल जो था वो श्यामा को प्यार करता था और मनोरमा को भी वो थोड़ा बहुत लाइक करता था, जो कि एक औरत के प्रति जो थोड़ा बहुत आकर्षण होता है वो उस टाइप का था। अब मनोरमा जो है वो अपने पति और ब्रज किशोर इन दोनों से परेशान रहती थी, क्योंकि पहली बात तो मोहन भी थोड़ा बहुत पागल था और जो ब्रज किशोर था वो भी इन दोनों को बहुत परेशान करता था। तो मनोरमा क्या करती है कि एक बार वह राम निहाल को एक चिट्ठी लिखती है और राम निहाल को अपने पास बुलाती है। अब राम निहाल जो है बहुत ज़्यादा सोचता है इसके बारे में, क्योंकि उसे ये लगता है कि मनोरमा उसे प्यार करती है। ये उसके मन में एक संदेह होता है कि मनोरमा उसे प्यार करती है और राम निहाल जो है वो श्यामा को प्यार करता था। तो वो ये सोचता है कि अगर मैं मनोरमा के पास चला जाऊंगा तो शायद वह मतलब वो बहुत आगे की बात सोच लेता है कि शायद मनोरमा मुझसे प्यार कर बैठेगी, फिर हम दोनों साथ में रहने लग जाएंगे। तो वो इस बात को बहुत ज़्यादा सोचता है और वो फिर ये सोचता है कि मैं श्यामा से प्यार करता हूँ तो मैं कैसे मनोरमा के पास जा सकता हूँ। तो स्टार्टिंग में राम निहाल अपना सामान जो है वो पैक कर रहा होता है मनोरमा के पास जाने के लिए, लेकिन वो बहुत ज़्यादा रो रहा होता है। और जब श्यामा ये देखती है तो वो उससे इसका कारण पूछती है। तो वो कारण में ये ये बताता है कि एक बार ब्रज किशोर जो कि उसका बॉस है उसे ये बोलता है कि ब्रज किशोर के ही दो बहुत करीबी आदमी मोहन और मनोरमा, ब्रज किशोर राम निहाल को कहता है कि तुम इन दोनों को घुमा करके ले आओ, ठीक है। अब राम निहाल जब मोहन और मनोरमा को घुमाने के लिए ले जाता है तो वहाँ पे मोहन और मनोरमा जो है उन दोनों के बीच में जो मतलब जो बड़े लोगों के यहाँ होता है कि कोई अगर तीसरा आदमी मिल गया तो उसके सामने में अपना सब जो भी चिट्ठा है वो खोल दो। तो वहाँ पे मोहन क्यों, मैंने क्योंकि आपको बताया कि मोहन जो है वो थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब था, तो वो ये सोचता था कि मनोरमा और ब्रज किशोर मिलकर उसे पागल करार दे दे देना चाहते हैं और उसकी सारी प्रॉपर्टी हड़प लेना चाहते हैं। तो मनोरमा और मोहन के बीच में इसको लेकर थोड़ा सा तनातानी होता है। और उसी समय पे मनोरमा क्या करती है कि मनोरमा रामनिहाल से मदद मांगती है और इसी पे रामनिहाल ये सोचने लग जाता है कि शायद मनोरमा उसे लाइक करती है। तो ये बात वो श्यामा को बताता है। फिर वो रामनिहाल श्यामा को ये भी बताता है कि इसीलिए मनोरमा ने आज मुझे चिट्ठी भेजी है और वो चाहती है कि मैं उसके पास आऊं क्योंकि वो मुझे प्यार करती है। इसी बीच में क्या होता है कि रामनिहाल के पास एक फ़ोटो था जो कि बेसिकली श्यामा का था, जिसे हम प्यार करते हैं उसकी अक्सर कोई ना कोई फ़ोटो हमारे पास होती है। तो श्यामा वो फ़ोटो देख लेती है। अब श्यामा क्योंकि बहुत ज़्यादा समझदार लड़की है तो वो सब कुछ समझ जाती है कि रामनिहाल असली में श्यामा से प्यार करता था और उसे यह संदेह था कि मनोरमा भी उससे प्यार कर रही है। और राम निहाल इसी बात में परेशान था कि एक तरफ वो श्यामा को प्यार करता था और दूसरे तरफ शायद मनोरमा उसे प्यार करती थी। तो ये बात जब वो श्यामा को बताता है तो श्यामा कहती है कि तुम तो बेवकूफ़ हो, तुम अगर ये सोच रहे हो कि मनोरमा तुम्हें अपने मतलब मनोरमा तुम्हें इसलिए बुला रही है क्योंकि वो तुमसे प्यार करती है, तो, तो तुम बेवकूफ़ हो, ऐसा कुछ नहीं है। वो बस तुम्हें अपने दोस्त की तरह ट्रीट करती है और वो बस यही चाहती है कि तुम उसके पास जाओ, उसकी मदद करो और फिर वापस आ जाओ। तो श्यामा राम निहाल का जो भी संदेह रहता है वो सारा संदेह उसका ख़त्म कर देती है और अंत में स्टोरी इससे एंड हो जाता है। अभी जो स्टोरी है, अगर मैं इसका ड्यूरेशन के बारे में बताऊं तो ये स्टोरी मुश्किल से शायद पंद्रह मिनट से आधे घंटे का होगा, मतलब इसका एक्चुअल जो रनिंग टाइम होगा। कि क्या होता है कि राम निहाल अपने रूम में रो रहा होता है, तभी श्यामा वहां पे आके उससे बातचीत करती है और, और वही बातचीत ये स्टोरी है। और जब बातचीत खत्म हो जाती है तो स्टोरी भी खत्म हो जाता है। तो पंद्रह से तीस मिनट का ये स्टोरी है और हमें इसे वैसे ही समझना है, ठीक है। अब यहाँ तक था इसका समरी। अब हम इसके बाद जो मेन स्टोरी है वो देखने वाले हैं, क्योंकि ये स्टोरी जो है इसका लैंग्वेज थोड़ा सा टफ है, तो अगर आपको समरी नहीं पता होगा तो इसको समझना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए मैं आज चाहता था कि पहले आप थोड़ा सा समरी जान लें, सभी कैरेक्टर्स के बारे में जान लें और उसके बाद स्टोरी को समझें। तो अब क्योंकि हमने वो कर लिया है तो आइए मेन स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। राम निहाल अपना बिखरा हुआ सामान बांधने में लगा। जंगले में धूप आकर उसके छोटे से शीशे पर तड़प रही थी। अपना उज्जवल आलोक खंड व छोटा सा दर्पण बुद्ध की सुंदर प्रतिमा को अर्पण कर रहा था, किंतु प्रतिमा ध्यान मग्न थी। उसकी आंखें धूप से चौंधियाती न थी। प्रतिमा का शांत गंभीर मुख और भी प्रसन्न हो रहा था, किंतु राम निहाल उधर देखता न था। उसकी हाथों में था एक कागजों का बंडल जिसे संदूक में रखने से पहले वह खोलना चाहता था। पढ़ने की इच्छा थी, फिर भी ना जाने क्यों हिचक रहा था और अपने को मना कर रहा था, जैसे किसी भयानक वस्तु से बचने के लिए कोई बालक को रोकता है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि स्टार्टिंग में क्या होता है कि राम निहाल अपने उस कमरे में बैठकर बहुत कुछ सोच रहा होता है और उसके पास एक कागज़ का बंडल रहता है जिसमें कुछ लिखा हुआ रहता है और वो उस कागज़ के बंडल को खोलना चाहता था, मतलब वो उसे संदूक में रखना चाहता है। वहाँ पे उसके उसका एक संदूक है, संदूक मतलब एक पेटी को कहा जाता है। तो राम निहाल वहाँ से जा रहा था और जाने से पहले उसके हाथ में एक कागज़ों का बंडल था। अब वो उस कागज़ को बंडल को वह खोलना चाहता था, फिर संदूक में रखता था, लेकिन उसे वह खोलने की हिम्मत नहीं हो रही थी। उसके हाथ में जो बंडल था वो उसे खोलना चाहता था, लेकिन उसे खोलने की हिम्मत उसके अंदर में नहीं हो रही थी। और यहाँ पे उस रूम का एक सीन के बारे में बताया गया है कि रूम जो है उसमें काफ़ी धूप आ रही थी और रूम के अंदर में एक छोटा सा शीशा था जिसमें बाहर से धूप आकर शीशे से टकराती थी और शीशे से टकरा कर वह धूप ऊपर में जो बुद्ध की प्रतिमा, गौतम बुद्ध का जो मूर्ति रखा हुआ था, वह उस पर जाकर रहती थी, उस पर जाकर वो अटक जाती थी और धूप के कारण वह वह मूर्ति जो है वो बहुत चमक रहा था। अब उस मूर्ति के बारे में बोला गया है कि उस मूर्ति और इंसान के बीच में यह फर्क था कि अगर आँख की, अगर इंसानों के आंखों पे धूप जाएगा तो आंखों, तो आंख चौंधियाने लग जाता है, लेकिन उस लेकिन उस बुद्ध की प्रतिमा, बुद्ध की मूर्ति के ऊपर में जब ये धूप जा रहा था तो उससे बुद्ध की प्रतिमा को कोई फर्क नहीं पड़ता था। ठीक है, तो ये हमारा पहला पैराग्राफ है जहाँ पे ये बोला गया है कि एक रूम है जहाँ पे रामनिहाल के हाथों में कागज़ों का बंडल है और रामनिहाल उसे संदूक में रखना चाहता था, लेकिन वह उसे पढ़ना भी चाहता था, लेकिन उसे पढ़ने की हिम्मत उसे नहीं हो रही थी। अब बंडल तो रख दिया पर दूसरा बड़ा सा लिफाफा खोल ही डाला। एक चित्र उसके हाथों में था और आंखों में आंसू थे। कमरे में अब दो प्रतिमाएं थी। बुद्ध देव अपनी विराग महिमा में निम-, निमग्न, रामनिहाल राग शैल सा अचल, जिसमें से हृदय का द्रव आंसुओं की निर्झरनी बनकर धीरे धीरे बह रहा था। अब वो क्या करता है कि उसके हाथ में जो कागज़ का बंडल था वो कागज़ का बंडल तो रामनिहाल रख देता है, लेकिन एक लिफाफा था, एनवेलप, वो एनवेलप जो है वो खोल देता है। अब वो एनवेलप को जब वो खोलता है तो उसके हाथ में एक फ़ोटो रहता है और वो फ़ोटो को देखकर रोने लग जाता है और वो वहीं पे स्टिल रहता है एकदम, वो शांत हो जाता है एकदम, वो ना हिलता है ना डुलता है, बस उसकी आंखों से आंसू बह रहा होता है। तो यहीं पे राइटर कहते हैं कि उस रूम में दो मूर्तियां थी, एक जो बुद्ध की मूर्ति ऊपर में रखी हुई थी और एक रामनिहाल की मूर्ति थी। जो बुद्ध की प्रतिमा थी वह एकदम विराग महिमा में निमग्न, मतलब बुद्ध की प्रतिमा एकदम शांत स्वभाव की थी, उसे कुछ मतलब नहीं था कि दुनियादारी क्या हो रहा है। लेकिन वहीं पे रामनिहाल का जो मूर्ति था वह राग शैल सा अचल, जिसमें से हृदय का द्रव आंसुओं की निर्झरनी बनकर धीरे धीरे बह रहा था। और रामनिहाल की जो मूर्ति थी उसमें हलचल थी, और वो हलचल क्या थी कि उसके अंदर में जो हृदय के अंदर में जो आंसू थे वो सारे आंसू आंखों से अब निकल रहे थे। मतलब सिंपल बात है कि जब उसने लिफाफा खोला तो लि-, तो लिफाफा देखकर वह रोने लग गया। अब किशोरी वहां पे आ जाती है। किशोरी ने आकर हल्ला मचा दिया, भाभी, अरे भाभी, देखा नहीं तूने ना, निहाल बाबू रो रहे हैं, अरे तू चल भी।
अब किशोरी यह देख लेती है और जाकर श्यामा को वहाँ पे बुला देती है। श्यामा वहाँ आकर खड़ी हो गई। उसके आने पर भी राम निहाल उसी भाव में विस्मृत सा अपनी करुणा धारा बहा रहा था। श्यामा ने कहा, निहाल बाबू। अब श्यामा आकर देखती है। अब श्यामा भी थोड़ी सी शॉक्ड हो जाती है कि ये रो क्यों रहा है। उसी उसी पे वो कहते कि निहाल बाबू तुम रो क्यों रहे हो? निहाल ने आंखें खोलकर कहा, क्या है? अरे मुझे क्षमा कीजिएगा। फिर आंसू पोंछने लगा। अब निहाल जो है वो आंख खोलकर कहता है, मतलब वो थोड़ा सा ये हो जाता है, अब ऑफेंड हो जाता है। उसी पे वो कहते हैं कि क्या है, और जब वो देखता है कि श्यामा वहाँ पे है तो वो एकदम से ये हो जाता है और फिर वो कहता है कि अरे मुझे माफ़ करो, बात क्या है, कुछ सुनो भी, तुम क्यों जाने के समय ऐसे दुखी हो रहे हो, क्या हम लोगों से कुछ अपराध हुआ? तुमसे अपराध होगा, यह क्या कह रही हो? मैं रो, मैं रोता हूँ, इसमें मेरी ही भूल है। प्रायश्चित करने का यह ढंग ठीक नहीं, यह मैं धीरे धीरे समझ रहा हूँ, किंतु करूँ क्या, यह मन नहीं मानता। अब जब श्यामा उसे रोते हुए देखती है तो कहती है कि तुम रो क्यों रहे हो जाते वक्त, क्या हमसे कोई गलती हो गई, क्या हमने कुछ कर दिया? तो उसी पे वह कहता है कि तुमसे क्या गलती होगा, मैं रो रहा हूँ, यह तो मेरी गलती है। और प्रायश्चित करने का, प्रायश्चित का मतलब क्या होता है कि अगर आप कुछ खराब काम करते हैं तो उस खराब काम को ठीक करने का, उस खराब काम को फिर से सही करने का, उस, उसको जो मतलब वो जो फॉर एग्जांपल आपने कोई बड़ा पाप कर दिया, अब आप उसके बाद उसको ठीक करना चाहते हैं, तो पास्ट को ठीक नहीं किया जा सकता है, लेकिन थोड़ा बहुत उसे आप कंट्रोल में ला सकते हैं, तो उसे प्रायश्चित करना कहा जाता है। तो अब राम निहाल कहता है कि मैं रो रहा हूँ तो मैं प्रायश्चित कर रहा हूँ, मैंने जो पिछली, मैंने जो भूतकाल में जो मैंने गलतियाँ की है, मैं उन सभी गलतियों का यहाँ पे प्रायश्चित कर रहा हूँ, और यह जो तरीका मैंने अपनाया है रो कर प्रायश्चित करने का, यह ठीक नहीं है। अब श्यामा जैसे सावधान हो गया। अब श्यामा समझ गई कि ये अगर ऐसी हवा में बातें कर रहा है मतलब कुछ गड़बड़ है। उसने पीछे फिरकर देखा तो किशोरी खड़ी है। श्यामा ने कहा, जा बेटी, कपड़े धूप में फैले हैं, वहीं बैठ। किशोरी चली गई। अब अब जैसे सुनने के लिए प्रस्तुत होकर श्यामा एक चटाई खींचकर बैठ गई। उसके सामने छोटी सी बुद्ध प्रतिमा सागवान की सुंदर मेज पर धूप के प्रतिबिंब में हंस रही थी। अब श्यामा समझ गई कि यहाँ पे कुछ उल्टा सीधा है, तो वह किशोरी वहाँ पे थी। अब किशोरी के सामने तो वह सब कुछ नहीं बोला जा सकता था, तो वह किशोरी को कहती है कि बेटा जा, वहाँ पे कपड़े हैं, कपड़ों को यहाँ पे मतलब धूप है वहाँ पे, धूप में ही कपड़े हैं, तो तू वहाँ जाकर बैठ जा। तो किशोरी वहाँ पे चली जाती है।
अब जैसे उन लोगों की, अब ज, अब अब श्यामा क्या करती है कि राम निहाल की सारी बातें सुनने के लिए वह चटाई खींचकर वहाँ पे आके बैठ जाती है। और बार बार यहाँ पे बुद्ध की प्रतिमा के बारे में बोला गया है कि जब वो वहाँ पे आके बैठी तो उसके सामने में जो छोटी सी बुद्ध की प्रतिमा थी वह सागवान की सुंदर मेज पर धूप के प्रतिबिंब में हंस रही थी। मतलब अभी भी वो जो बुद्ध की प्रतिमा थी, गौतम बुद्ध की जो मूर्ति थी, मूर्ति पे धूप पड़ रहा था और उससे ऐसा लग रहा था मानो कि वह जो मूर्ति है वह हंस रही हो। बार बार यहाँ पे देखिए ये, ये एक कहानी लिखने का ढंग होता है जहाँ पे एक कांस्टेंट चीज़ को स्टोरी के थ्रू आउट बार बार बोला जाता है। तो ये जो बुद्ध की प्रतिमा है उसको बार बार बोलना उ, उसी स्टाइल से स्टोरी लिखने का एक तरीका होता है। अब राम निहाल से श्यामा पूछती है तो राम निहाल कहने लगा, श्यामा तुम्हारा कठोर व्रत वैधव्य का आदर्श देखकर मेरे हृदय में विश्वास हुआ कि मनुष्य अपनी वासनाओं का दमन कर सकता है, किंतु तुम्हारा अवलंब बड़ा दृढ़ है। तुम्हारे सामने बालकों का झुंड हंसता खेलता लड़ता झगड़ता है और तुमने जैसी बहुत सी देव प्रतिमाएं श्रृंगार से सजाकर हृदय की कोठरी को मंदिर बना दिया, किंतु मुझको वह कहाँ मिलता। भारत के भिन्न भिन्न प्रदेशों में छोटा मोटा व्यवसाय, नौकरी और पेट पालने की सुविधाओं को खोजता हुआ जब तुम्हारे घर में आया तो मुझे विश्वास हुआ कि मैंने घर पाया। जब से संसार को जानने लगा तभी से मैं गृहहीन था। मेरा संदूक और ये थोड़ा सा सामान जो मेरे उत्तराधिकार का अंश था अपना पीठ पर लादे हुए घूमता है, ठीक उसी तरह जैसे कंजर अपने गृहस्थी टट्टू पर लादे हुए घूमता है। अब ये एक बहुत कंफ्यूजिंग सा है। यहाँ पे देखिए राम निहाल क्या करता है। राम निहाल पहले डायरेक्ट बात तो वो कर नहीं सकता था कि उसके पास यहाँ पे उस औरत की चिट्ठी आई थी और वो उसके पास जा रहा था, तो वो घुमा फिरा कर कहता है कि श्यामा तुम्हारा ये जो कठोर व्रत है, व्रत मतलब देखिए श्यामा जो थी उसकी उम्र बहुत नहीं थी, तो छोटी सी उम्र में ही वह विधवा हो गई थी। तो नॉर्मली क्या होगा कि अगर ऐसा कुछ होगा और अगर आपके घर में कोई ये रह रहा होगा, कोई जवान आदमी रह रहा होगा, तो आप जो समझ रहे हैं वही यहाँ पे होगा कि हो सकता है कि आपके अंदर में उसके लिए फीलिंग्स आ जाए। लेकिन श्यामा के साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। ऑल्दो उसके साथ कोई नहीं था, उसके पति भी मर गए थे, बट फिर भी उसके अंदर में जो होता है ना कि प्रति पति के मरने के बाद भी सेकंड मैरिज के लिए जो ये आता है भावना है, वैसा उसके अंदर में कुछ भी नहीं था। तो उसी की तारीफ करते हुए राम निहाल कहता है कि तुम्हारे जो कठोर व्रत है कि तुम विधवा होकर विधवा नियम का पालन कर रही हो, इसका ये देखकर मैं समझ गया हूँ कि मनुष्य अपनी वासनाओं का दमन कर सकता है, किंतु तुम्हारा अवलंब बड़ा दृढ़ है। मतलब तुमने जो इतने दिनों से अपने विधवा नियम को पालन करके रखा है, इसका मतलब मैं समझ गया हूँ कि अगर इंसान चाहे तो वह, अगर इंसान चाहे तो वह अपनी सभी महत्वाकांक्षाओं, मतलब इंसान की जो भी लोभ है वह सभी लोभों पर वह पा सकता है। क्योंकि मैंने तुमको देखा है कि तुम विधवा होकर भी तुमने अपने इमोशंस को कंट्रोल में रखा है, तो इसका मतलब ये एक एग्जाम्पल है कि अगर इंसान चाहे तो वो अपने इस पे कंट्रोल रख सकता है। तुम्हारे सामने बालकों का झुंड हंसता खेलता लड़ता झगड़ता है और तुमने जैसी बहुत सी देव प्रतिमाएं श्रृंगार सजाकर हृदय की कोठरी को मंदिर बना दिया, किंतु मुझको वह कहाँ मिलता। अब यहाँ पे वो उसके बारे में बोल रहा है कि तुम्हारे सामने बालकों का झुंड हंसता खेलता लड़ता झगड़ता है और तुमने जैसे बहुत सी देव प्रतिमाएं श्रृंगार से सजाकर हृदय की कोठरी को मंदिर बना दिया, किंतु मुझको वह कहाँ मिलता। मतलब यहाँ पे सिंपली वो उसके बारे में बोला गया है कि तुम जो इतना अपने आप को कंट्रोल करके रखती हो, तुम्हारे सामने में बालकों का झुंड, मतलब ये है कि तुम्हारे सामने में बहुत सारी डिस्ट्रैक्शन आती है। बालकों का झुंड का मतलब होता है जो और भी लड़के जो कि उसके आसपास में आते रहते हैं, ठीक है। मतलब जब आप विधवा होती हैं और कम उम्र की होती हैं तो उस टाइम पे बहुत चांसेस होता है कि अगर आपके सामने में जवान लड़के आए तो आपका फीलिंग्स उसके तरफ जा सकता है। तो वही वो यहाँ पे कहता है कि तुम्हारे सामने इतनी डिस्ट्रैक्शंस आती है, लेकिन फिर भी तुम अपने, तुमने अपने इमोशंस को कंट्रोल करके रखा हुआ है, लेकिन मेरे से ये नहीं होता है। और मैं जब भारत के यहाँ वहाँ भटक कर जब मुझे अंत में तुम्हारा घर मिला तो मुझे यह लगा कि मैं, मुझे अब घर मिल चुका है और मेरा ये जो संदूक और ये थोड़ा सा सामान है जो कि मैं अब तुम्हारे घर में रखता हूँ, मैं इससे पहले इसे यहाँ अपने साथ लेकर घूमता था। ठीक उसी तरह जैसे कंजर अपनी गृहस्थी टट्टू पर लादे घूमता है। अब ये क्या है, देखिए कंजर एक तरीके का ट्राइब होता है और टट्टू का मतलब होता है गधा। तो ज, तो कंजर लोग क्या करते हैं कि वो गधे पे सामान लाद कर घूमते रहते हैं, ठीक है। तो वही यहाँ पे बोल रहा है कि मैं पहले अपना सामान लेकर यहाँ वहाँ भटकता था, लेकिन जब तुम्हारा घर मुझे मिला तो ऐसा लगा कि मुझे सचमुच घर मिल चुका है। तुम जो अपने अंदर में फीलिंग्स को इतना कंट्रोल करके रखती हो, इतने डिस्ट्रैक्शंस भी आते हैं तुम्हारे आसपास में, लेकिन फिर भी तुम उनसे डिस्ट्रैक्ट नहीं होती हो, ये मेरे अंदर में नहीं है। मतलब वो यहाँ पे आसमानी बातें, आसमानी बातें नहीं, मतलब यहाँ वहाँ की बातें कर रहा था जिसका कोई सेंस नहीं बनता। इसीलिए आपको ये पढ़ने के बाद लगेगा कि ये क्या फालतू की बातें कर रहा है। लेकिन यहाँ पे बस हमें यही जानना है कि वह श्यामा से बात तो करना चाहता था, लेकिन वह उसे कुछ मिल नहीं रहा था, इसीलिए वो ऊपर नीचे सब जगह की बातें कर रहा था, बजाय इस, इसके कि मेन बात करे। मैं चतुर था, इतना चतुर जितना मनुष्य को ना होना चाहिए, क्योंकि मुझे विश्वास हो गया कि मनुष्य अधिक चतुर बनकर अपने को अभागा बना लेता है और भगवान की दया से वंचित हो जाता है। अब यहाँ पे वो कहता है कि मैं इतना चालाक आदमी हूँ कि इतना चालाक होना भी ठीक नहीं है।
जब आदमी बहुत ज़्यादा चालाक हो जाता है तो उसके लिए वो प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है, और यही मेरे साथ हुआ है। भगवान की दया मुझ पर नहीं है, मैं इतना चालाक हूँ कि अब वह मेरे लिए प्रॉब्लम हो गया है। मेरी महत्वाकांक्षा, मेरी उन्नतिशील विचार मुझे बराबर दोहराते रहे। मैं अपनी कुशलता से अपने भाग्य को धोखा देता रहा। यह भी मेरा पेट भर देता था। कभी मुझे ऐसे मालूम होता है कि वहाँ दांव बैठा कि अपने आप पर विजयी हुआ और मैं सुख होकर, संतुष्ट होकर चैन से संसार के एक कोने में बैठ जाऊंगा, किंतु वह मृग मरीचिका थी। मतलब देखिए यहाँ पे जो बातें हैं ना, वो ज-, जब हम घबरा जाते हैं तो हम कोई ढंग की बात नहीं करते। तो यहीं पे जो सारी वो बेढंगे बातें हो रहा था कि मेरी महत्वाकांक्षा है, मेरी उन्नतिशील विचार मुझे बराबर दोहराते रहे। मतलब मैं हमेशा सक्सेस के पीछे भागता रहा, मैं अपनी कुशलता से अपने भाग्य को धोखा देता रहा और मुझे हमेशा लल-, यही लगता था कि भाग्य जैसा कोई चीज़ नहीं होता है, मेरी जो मेहनत है वही सब कुछ लाएगी, मेरे अंदर में जो स्किल्स है वही सब कुछ लाएगी, यही मेरा पेट भर देता था। कभी-कभी मुझे ऐसा मालूम होता कि यह दांव बैठा कि मैं अपने आप पर विजयी हुआ और मैं सुखी होकर संतुष्ट होकर चैन से संसार के एक कोने में बैठ जाऊंगा, किंतु वह मृग मरीचिका थी। मतलब मैं जो ये सोचता था कि मेरे मेहनत, मेरी कुशलता से मुझे सब कुछ मिल जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो यहाँ पे वो सिंपली ये कह रहा है कि मैं भी अब किस्मत का मारा हो गया हूँ। मैं किस्मत में नहीं मानता था, भाग्य में नहीं मानता था, लेकिन अब किस्मत मुझ पर अपना असर डाल रही है। मैं अब तक जिनके यहाँ नौकरी करता था वे लोग बड़े ही सुशिक्षित और सज्जन हैं, मुझे मानते भी बहुत हैं। तुम्हारे यहाँ घर का सुख है, किंतु यह सब मुझे छोड़ना पड़ेगा ही। इतनी बात कर कर रामनिहाल चुप हो गया। और अब वह थोड़ी सी मेन बात करने की कोशिश करता है कि जो लोग के यहाँ वो काम करता था वो लोग उसे भुला रहे हैं, और वो यह कहता है कि वो लोग अच्छे भी हैं, लेकिन अब उन लोगों के पास जाने के कारण मुझे यह घर छोड़ना होगा। अब यहाँ तक जो बेढंगे बातें हो रही थी उसका श्यामा पर असर होता है। वो कहते कि तुम क्या कोई काम की बात नहीं कहोगे क्या, व्यर्थ ही इतना बोले जा रहे हो। अब श्यामा और भी कुछ कहना चाहती थी कि उसे रोककर रामनिहाल कहने लगा। अब रामनिहाल जो है वो मेन बातें कहते हैं। अब तक सिर्फ वो यहाँ की बेढंगे बातें कर रहा था और ये उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है। बस यहाँ पे ये एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक उसी तरह जैसे कंजर अपनी गृहस्थी टट्टू पर लादे घूमता है, बस ये आपको जानना है। इसके अलावा और कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है। अब रामनिहाल क्या कहता है, मैं तुमको अपना शुभ चिंतक मित्र और रक्षक समझता हूँ, फिर तुमसे ना कहूँगा तो यह भार कब तक ढोता रहूँगा। यह चैत है ना? हाँ ठीक। कार्तिक की पूर्णिमा थी, मैं काम काज से छुट्टी पाकर संध्या की शोभा देखने के लिए दशाश्वमेध घाट पर जाने के लिए तैयार था कि ब्रजकिशोर बाबू ने कहा, तुम तो गंगा किनारे टहलने जाते ही हो, आज मेरे एक संबंधी आ गए हैं, इन्हें भी एक बजरे पर बैठाकर घुमाते आओ, मुझे आज छुट्टी नहीं है। अब वो मेन बात कहने लग जाता है कि मेरे अंदर में बहुत कुछ छुपा हुआ है और मैं तुम्हें अपना वेल विशर मानता हूँ, इसीलिए अगर मैं तुमसे ये बातें नहीं कहूँगा तो और किससे कहूँगा, मैं कब तक ये बोझ ढोता रहूँगा। और वो फिर अपना मेन बात जो है वो कहने लग जाता है कि ये चैत्र का महीना है ना, चैत्र का महीना जो होता है वो मार्च और अप्रैल के बीच में पड़ता है। तो वो कहता है कि ये मतलब मार्च अप्रैल का ही महीना वहाँ पे था। तो वो कहता है कि ये चैत का महीना है ना, हाँ ठीक, ये चैत का ही महीना है, मैं कार्तिक महीने की बात कह रहा हूँ, कार्तिक मतलब अक्टूबर नवंबर का टाइम। तो वो मार्च अप्रैल का में वो था और वो छः महीने पहले की बातें वहाँ पे कर रहा था। तो वो ये कहता है कि एक कार्तिक की पूर्णिमा थी, मतलब अक्टूबर नवंबर के बीच का ही टाइम था और पूर्णिमा की रात थी। मैं कामकाज से मुझे छुट्टी मिल चुकी थी और मैं संध्या की शोभा घूमने के लिए मैं दशाश्वमेध घाट जा रहा था। दशाश्वमेध घाट जो है वो बनारस का एक घाट है। आप जानते होंगे कि बनारस में बहुत घाट हैं, तो उन्हीं में से एक दशाश्वमेध घाट है। और वो यह कहता है कि एक दिन मुझे छुट्टी मिली थी काम से, मतलब मैं मेरा काम ख़त्म हो गया था तो मैं घूमने के लिए वह घाट पे जा रहा था। तभी मेरे जो बॉस हैं वो मुझसे कहते हैं कि मेरे दो सगी संबंधी यहाँ पे आए हुए हैं, तो तुम एक काम करो, उनको भी थोड़ा वहाँ पे घुमा के ले आओ, आज मुझे छुट्टी नहीं है। अब वो कहता है कि मैंने स्वीकार कर लिया, ऑफिस में बैठा रहा। थोड़ी देर में भीतर से एक पुरुष के साथ एक सुंदर स्त्री निकली और मैं समझ गया कि मुझे इन्हीं लोगों के साथ जाना होगा। ब्रज किशोर बाबू ने कहा, मान मंदिर घाट पर भजरा ठीक है, निहाल आपके साथ जा रहे हैं, कोई असुविधा ना होगी, इस समय मुझे क्षमा कीजिए, आवश्यक काम है। अब ब्रज किशोर जो है वो राम निहाल को कह देते हैं कि मुझे छुट्टी नहीं है तो तुम एक काम करो, इन दोनों को घुमा कर ले आओ। अंत में ऑफिस में जब वो बैठा हुआ था तो उसी समय पे वो दोनों लोग आ जाते हैं। अब उन दोनों में से एक स्त्री एक पुरुष रहता है। इस पुरुष जो है वो बहुत, सॉरी, जो स्त्री है वो बहुत सुंदर रहती है और पुरुष जो है वो थोड़ा सा, जो कि मैंने आपको बताया कि थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब टाइप का रहता है। तो अब वो जो है यहाँ पे उसे घुमाने के लिए ले जाता है। अब पुरुष के मुंह पर की रेखाएं कुछ तन गई। स्त्री ने कहा, अच्छा है, आप काम कीजिए, हम लोग तब तक घूम आते हैं। अब जब ब्रज किशोर जो है वो अब उन दोनों को कहता है कि मैं तो साथ में नहीं जा पाऊंगा, मैं राम निहाल को आपके साथ भेजता हूँ, तो उसी पे जो पुरुष रहता है वो थोड़ा सा इशारा करता है, लेकिन जो स्त्री रहती है वो कहती है कि अच्छा है, आप काम कीजिए, हम लोग तब तक घूम आते हैं। मतलब यहाँ पे पुरुष और स्त्री जो है दोनों को घुमाने का काम था ब्रज किशोर का, लेकिन ब्रज किशोर फ्री नहीं था तो उसने राम निहाल को दोनों के साथ भेज दिया। उसी पे वो दोनों कहते कि अच्छा ठीक है, मैं, मैं इनके साथ ही घूम के आ जाती हूँ, आप अपना काम कीजिए।
हम लोग मान मंदिर पहुँचे, बजरे पर चांदनी बिछी थी। पुरुष मोहन बाबू जाकर ऊपर बैठ गए। पैरी लगी थी। मनोरमा को चढ़ने में जैसा डर लग रहा था, मैं बजरे के कोने में खड़ा था। हाथ बढ़ाकर मैंने कहा, आप चले आइए, कोई डर नहीं। उसने हाथ पकड़ लिया। ऊपर आते ही मेरे कान में धीरे से उसने कहा, मेरे पति पागल बनाए जा रहे हैं, कुछ कुछ हैं भी, तनिक सावधान रहिएगा, नाव की बात है। अब वो लोग वहाँ पे पहुँच जाते हैं जहाँ से उन्हें नाव पे चढ़ना था। तो जो पुरुष रहते हैं मोहन बाबू, वो सबसे पहले ही जाकर नाव पे चढ़ जाते हैं। लेकिन उस स्त्री को थोड़ा सा डर लग रहा था, तो वो उसे राम निहाल कहता है कि आइए मैं आपको चढ़ा देता हूँ, और वो हाथ बढ़ाकर उसे आराम से नाव पे चढ़ा देता है। अब जब नाव पे वो औरत चढ़ जाती है तो वो राम निहाल के कानों में कहती है कि मेरे पति जो है वो पागल बनाए जा रहे हैं, मतलब ये जो ब्रज किशोर है ये मेरे पति के खिलाफ षड्यंत्र रच रहा है, वह उन्हें पागल बनाने की कोशिश कर रहा है। और थोड़े बहुत तो वो वैसे भी पागल हैं, लेकिन उन्हें पूरा पागल करार देने की यहाँ पे कोशिश हो रही है, इसीलिए आप थोड़ा सावधान रहिएगा। मतलब यहाँ पे वो देखिए, यहाँ पे मेनली क्या था कि बहुत सारी स्त्री ऐसी होती है जो कि बहुत ओपन माइंडेड होती है, वो आपको सब कुछ बताएगी। और बहुत जैसे लोग होते हैं राम निहाल के जैसे जो कि उसे उसे प्यार समझ लेते हैं। तो वही यहाँ पे हुआ कि क्योंकि मनोरमा एक ओपन माइंडेड औरत थी, तो उसने ओपन माइंडेड होकर रामनिहाल को कहा कि मेरे पति को पागल बनाया जा रहा है, आप थोड़ा सावधान रहिएगा। लेकिन वो उसे वो उसे कुछ और ही कॉन्टेक्स्ट में ले लेता है। मैंने कह दिया कोई चिंता नहीं, किंतु ऊपर जाकर बैठ जाने पर भी मेरे कानों के समीप उस सुंदर मुख का सूर्यबात निश्वास अपनी अनुभूति दे रहा था। मैंने मन को शांत किया। चांदनी निकल आई थी, घाट पर आकाश दीप जल रहे थे और गंगा की धारा में भी छोटे छोटे दीपक बहुत बहते हुए दिखाई देते थे। अब जब उसे उसकी पत्नी कहती है कि आप थोड़ा सावधान रहिएगा, तो वो कहता है कि ठीक है, कोई बात नहीं है, और वो सब जाकर ऊपर में बैठ जाते हैं। और राम निहाल जो है वो बार बार उस स्त्री को देख रहा था, और जैसे होता है अट्रैक्शन होता है, तो वही राम निहाल के साथ भी हो रहा था। तो वो अपने मन को शांत करता है। अब चांदनी निकल आई थी, घाट पर आकाशदीप जल रहे थे, मतलब घाट पर बहुत सारे दिए जल रहे थे, और गंगा की धारा में भी छोटे छोटे दीपक बहुत दिखाई देते हैं। आप अगर कभी बनारस के घाट पे जाएंगे तो वहाँ पे देखेंगे कि गंगा में बहुत सारे छोटे छोटे दीपक बह रहे होते हैं, वो दीपदान उसे कहा जाता है। तो वही दीपदान हो रहा था, काफ़ी सुंदर वो लगता है, तो उसी के बारे में यहाँ पे बोला गया है। अब फिर से कहा गया, मोहन बाबू की बड़ी बड़ी गोल आंखें और भी फैल गई। उन्होंने कहा, मनोरमा देखो इस दीपदान का क्या अर्थ है, तुम समझती हो? अब मोहन बाबू जो है, क्योंकि अंधेरा था तो वो थोड़ा सा आंख फाड़ कर देखना पड़ता है, तो वो वैसे ही देख रहे थे। और वह फिर मनोरमा को कहते हैं कि तुम देख रही हो कि यहाँ पे जो दीप है वो बह रहे हैं, इसका मतलब क्या है, ये किस लिए है? तो मनोरमा कहती है गंगा जी की पूजा का, और क्या।
अब वो कहते हैं कि ये तो गंगा के पूजन के लिए है। यही तो मेरा और तुम्हारा मतभेद है। जीवन के लघु दीप को अनंत की धारा में बह देने का यह संकेत है। आह, कितना सुंदर कल्पना। कहकर मोहन बाबू जैसे जैसे उच्छ्वसित हो उठे, उनका शारीरिक चेतना मानसिक अनुभूति से मिलकर उत्तेजित हो उठी। मनोरमा ने मेरे कानों में धीरे से कहा, देखा ना आपने। अब जब मनोर अब जब मनोरमा कहती है कि इसका मतलब है कि गंगा जी का पूजा हुआ इसलिए वो दीपक उसमें डाला गया है, तो उसी पे उसके पति कहते हैं कि ऐसा नहीं है। इसका मतलब है जीवन के लघु दीप की अनंत को अनंत की धारा में बहन बहा देने का यह संकेत है। मतलब जो गंगा है वो अनंत है, गंगा का कोई अंत नहीं है, और जो दीपक है वह छोटा सा अंश है। तो जैसे हम इस जीवन रूपी समुद्र में बह रहे हैं, जीवन रूपी नदी में बह रहे हैं, ठीक उसी तरीके से वो तो उसी चीज़ को यहाँ पे दीपक के थ्रू दिखाया गया। जैसे हमारा जीवन अनंत है वैसे ही गंगा भी अनंत है, और जैसे हमारा जीवन और जैसे हम अपने जीवन में एक छोटा सा अंश है, ठीक उसी तरीके से दीपक भी गंगा का छोटा सा अंश है। तो यही चीज़ वहाँ पे दिखाया गया है। और कहता है कि आ कितनी सुंदर कल्पना, मतलब वो अपने ही बातों पे इतरा रहे थे। और इसी पे उसकी पत्नी जो है वो राम निहाल को कहती है कि देखा ना आपने, मैंने आपको कहा था ना कि ये थोड़े से पागल हैं, और वही यहाँ पे साबित होता है। मैं चकित हो रहा था। बजरा पंचन पंच गंगा घाट के समीप पहुंच गया। तब हंसते हुए मनोरमा ने अपने पति से कहा, और यह बांसों की जो टंगे हुए दीपक हैं उन्हें आप क्या कहेंगे? और वो और थोड़ा सा राम निहाल यहाँ पे ये हो गया, चकित हो गया कि ये क्या बोल रही है ये, तो सब उसे अजीब लगा। और नाव जो है वो ऐसे ऐसे ही बह रही थी, और उसी पे थोड़ी देर जाकर मनोरमा अपने पति से कहती है कि ये जो बांसों में जो टंगे हुए दीपक हैं, बहुत जगह होता है कि बांस में दीपक टांग दिए जाते हैं, वो सुंदर लगने के लिए वो किया जाता है। तो वो कहती है कि इसका क्या मतलब है। मतलब दोनों बातचीत कर रहे थे, दोनों वहाँ पे घाट को देख रहे थे, तो उसी पे घाट के ऊपर में दोनों के बीच में बातचीत हो रही थी। अब इसमें मोहन बाबू कहते हैं, आकाश भी असीम है, जीवन दीप को उसी की ओर जाने के लिए यह भी संकेत है। फिर हाँफते हुए उन्होंने कहना आरंभ किया। अब वो कहते हैं कि आकाश भी असीम है, जैसे मतलब यहाँ पे दीपक को बांस में बांधने का मतलब क्या है कि हम आकाश की ओर दीपक को भेज रहे हैं। ठीक उसी तरीके से जैसे हम अपने जीवन, मतलब यहाँ पे मरने के बाद जब बॉडी जो सोल है वो ऊपर जाता है, तो वही चीज़ यहाँ पे दिखाया गया है कि जीवन दीप को उसी ओर जाने के लिए यह भी संकेत है, मतलब जीवन को आकाश की ओर जाने का यह संकेत है। और फिर यहाँ पे वो अपना पागलपन दिखाना शुरू कर देते हैं। तुम लोगों ने मुझे पागल समझ लिया है, मैं यह जानता हूँ। ओह, संसार का विश्वासघात की ठोकरों ने मेरे हृदय को विक्षिप्त बना दिया है। मुझसे मुझे उसमें विमुख कर दिया है। किसी ने मेरे मानसिक विप्लवों में मुझे सहायता नहीं दी। मैं ही सबके लिए मरा करूं। अब मैं यह नहीं कह सक, सह सकता। मुझे अकटपट प्यार की आवश्यकता है। जीवन में वह कभी नहीं मिला। तुमने भी मनोरमा, तुमने भी मुझे। अब उसे थोड़ा सा दौरा पड़ने लग जाता है तो उसी पे वो कहता है कि तुम लोग मुझे पागल समझ के रखे हो, मैं जानता हूँ इस बात को। ये जो संसार है इसने इतना विश्वासघात, इसने इतना दुख मुझे दिया है कि अब मेरा हृदय जो है वो पत्थर का बन गया है। मुझे कुछ और दिखाई नहीं देता। जब मैं अपने खराब समय में था तो मुझे किसी ने सहायता नहीं की और मैंने ही हमेशा सबके लिए अच्छा किया। ठीक है, मैं ही सबके लिए मरा करूं, अब मैं ये नहीं सह सकता। मुझे अकटपट प्यार की आवश्यकता है, जीवन में वह कभी नहीं मिला। तुमने भी मनोरमा, तुमने भी मुझे, मतलब वो यहाँ पे अपने बारे में बोलता है कि मुझे लोगों ने इतना धोखा दिया, अब मैंने ही सबकी मदद की और किसी ने मुझे प्यार नहीं किया, यहाँ तक कि तुमने भी मुझे प्यार नहीं दिया। अब मनोरमा घबरा उठी। उसने कहा चुप रहिए, आपकी तबीयत बिगड़ रही है, शांत हो जाइए। अब, अब इस पे क्या कहता है, क्यों शांत हो जाऊं? रामनिहाल को देखकर चुप रहूं? वह जान जाए इसमें मुझे कोई भय नहीं। तुम लोग छिपाकर सत्य को छलना क्यों बनाती हो? मोहन बाबू के श्वासों की गति तीव्र हो उठी। मनोरमा ने हताश भाव से मेरी ओर देखा। वह चांदनी रात में विशुद्ध प्रतिमा से निचेष्ट हो रही थी। अब जब उसे वो उसकी पत्नी कहती कि शांत हो जाओ, तो उसी पे वो कहता कि मैं क्यों शांत हो जाऊं? रामनिहाल को देखकर चुप रहूं कि कोई और हमारे बातों को सुन रहा है इसलिए मैं शांत हो जाऊं? वह अगर जान भी जाएगा कि हमारे बीच में ऐसा है तो मुझे कोई इसमें दिक्कत नहीं है। अब वह थोड़ा सा और जोर जोर से चिल्ला चिल्ला कर यह बात करने लग जाता है। मनोरमा ने हताश भाव से मेरी ओर देखा। वह चांदनी रात में विशुद्ध प्रतिमा से निचेष्ट हो रही थी। और वहाँ पे जब वो झमेला हो रहा था तो उसी समय पे मनोरमा जो है वह रामनिहाल की ओर देखती है। और यही वो कारण था जिसकी वजह से रामनिहाल यह सोच रहा था कि मनोरमा शायद उससे प्रेम करती है। मैंने सावधान होकर कहा, माँ जी अब घूम चलो। कार्तिक की रात चांदनी से शीतल हो रही थी। अब उसी बात को संभालने के लिए वह उस नाव वाले को कहता है कि चलो अब वापस चलते हैं। नाव मान मंदिर की ओर घूम चली। मैंने मोहन बाबू के मनोविकार के संबंध में सोच रहा था। कुछ देर चुप रहने के बाद मोहन बाबू फिर अपने आप कहने लगे, ब्रज किशोर को मैं पहचानता हूँ मनोरमा। उसने तुम्हारे साथ मिलकर जो षड्यंत्र रचा है, मुझे पागल बना देने का जो उपाय हो रहा है उससे मैं समझ रहा हूँ। तो अब यहीं पे बीच बीच में वो बार बार बड़बड़ा रहा था। अब वो ये कहता है कि तुम दोनों मुझे पागल करार दे देना चाहते हो और मेरी प्रॉपर्टी हड़प लेना चाहते हो, यह मैं जानता हूँ अच्छे से।
अब इसी पे उसकी पत्नी कहती है, ओह आप छुप ना रहेंगे, मैं कहती हूँ यह व्यर्थ का संदेह आप मन से निकाल दीजिए या मेरे संख्या या मेरे लिए संख्या मंगा दीजिए, छुट्टी हो। अब वो कहती है कि आप क्या शांत नहीं रहेंगे? ये जो फालतू का संदेह आप मुझ पे कर रहे हैं, या तो इस संदेह को छोड़ दीजिए, या तो शक करना छोड़ दीजिए, या मेरे लिए जहर मंगा दीजिए। स्वस्थ होकर बड़ी कोमलता से मोहन बाबू कहने लगे, तुम्हारा अपमान होता है, सबके सामने मुझे यह बातें ना कहनी चाहिए, यह मेरा अपराध है, मुझे क्षमा करो मनोरमा। अब उसे जो ये होता है जिसे हम लोग कहते हैं कि फीलिंग्स जो एकदम ऊपर नीचे होता है, तो उसे क्या कहते हैं, खैर मुझे वो भी याद नहीं आ रहा है। तो जब वहाँ पे इमोशनल जो चेंजेस होते हैं वो यहाँ पे अचानक से हो गया उसका, मतलब अब अब तक तो वो चिल्ला चिल्ला कर बात कर रहा था, लेकिन अब वो कहता है कि तुम्हारा अपमान हो रहा है, मतलब मैं जो ऐसे चिल्ला रहा हूँ तो ये मुझे नहीं कहनी चाहिए, मुझे क्षमा करो मनोरमा। सचमुच मनोरमा के कोमल चरण मोहन बाबू के हाथ में थे और वह उसके हाथ और वो उसके पाँव पकड़ कर कहता है कि मुझे क्षमा करो। वह पैर छुड़ाती हुई पीछे खिसकी, मेरे शरीर से उसका स्पर्श हो गया। वह क्षुब्ध और संकोच में उब उबचुब रमणी जैसे किसी का आश्रय पाने के लिए व्याकुल हो गई थी। मनोरमा ने दीनता से मेरी ओर देखते हुए कहा, आप देखते हैं ना? और जब वो उसके पाँव पकड़ने पकड़ कर उसे माफ़ी मांगने की कोशिश करता है तो ये तो खुले में था, तो वो उसका पाँव छुड़ाने की कोशिश करती है। इसी बीच में उसका जो बॉडी है वो राम निहाल के बॉडी से टच हो जाता है और वो कहती है कि आप देख रहे हैं ना कि यह क्या कर रहे हैं। तो उसी पे वह तो सॉरी यहीं तक था कि आप देख रहे हैं ना कि वो क्या कर रहे हैं। सचमुच मैं देख रहा था, गंगा की घोर धारा पर भजरा फिसल रहा था, नक्षत्र बिखर रहे थे और एक सुंदर युवती मेरा आश्रय खोज रही थी। अपनी सब लज्जा और अपमान लेकर वह दुर्वह संदेह भार की से पीड़ित स्त्री जब कहती थी आप देखते हैं ना, तब मानो मुझसे प्रार्थना करती थी कि कुछ मत देखो, मेरा व्यंग उपहास देखने की वस्तु नहीं। और यहाँ पे जब वह उससे कहते कि आप देख रहे हैं ना कि यहाँ पे क्या हो रहा है, तो वो सचमुच देख रहा था, मतलब सचमुच वो वहाँ पे देख रहा था कि दोनों के बीच में क्या हो रहा है। और इसी बीच में जो नाव है वो भी चल रहा था, नक्षत्र बिखर रहे थे, मतलब तारे यहाँ से वहाँ हो रहे थे, और एक सुंदर युवती मेरा आश्रय खोज रही थी। मतलब राम निहाल को बार बार ये लगता था कि शायद मनोरमा जो है वो उससे मदद मांग रही है कि वो उसके पति से उसको छुड़ाए, इसीलिए वो बार बार कहता है कि एक युवती मेरा आश्रय खोज रही थी। अपनी सब लज्जा और अपमान लेकर वह दुर्वह संदेह भार से पीड़ित स्त्री जब कहती थी कि आप देखते हैं ना, और जब वो कहती है कि आप देख रहे हैं ना, तो उसे यह लगता था कि मानो आप क्यों देख रहे हैं, ये ये जो मेरे साथ अपमान हो रहा है यह कोई देखने की चीज़ नहीं है।
तो ये सब बातें वो सोच रहा था और यही सब बातें वो श्यामा से कह रहा था। मैं चुप था, घाट पर भजरा लगा, फिर वह युवती मेरा हाथ पकड़कर पैरी पर से संभलते हुई उतरी और मैंने एक बार न जाने क्यों धृष्टता से मन में सोचा कि मैं धन्य हूँ। मोहन बाबू ऊपर चढ़ने लगे, मैं मनोरमा के पीछे पीछे था, अपने पर भारी बोझ डालकर धीरे धीरे सीढ़ियों पर चढ़ रहा था और आखिरकार नाव जो है वो घाट किनारे आ जाता है और सब उसमें से उतर जाते हैं। और वो बार बार उसके मन में यही सब चल रहा था कि शायद मनोरमा उसे लाइक करती है या फिर उस टाइप का कुछ यहाँ पे था। अपने ऊपर अपने पर भारी बोझ डालकर धीरे धीरे सीढ़ियों पर चढ़ रहा था। अब यहाँ पे उसने धीरे से मुझसे कहा, राम निहाल जी, मेरी विपत्ति में आप सहायता ना कीजिएगा। मैं अब मैं अब बाग था। और वो जो औरत है वो राम निहाल से कहती है कि आप मेरी विपत्ति में आप सहायता ना कीजिए। मतलब उसने वहाँ पे सचमुच उससे कहा था कि आप मेरी मदद मत कीजिए, लेकिन उसे वही उसे वह ऐसा लगा कि क्या आप मेरी मदद नहीं करेंगे, मतलब वो उस कुछ मतलब वो उसे कुछ अलग ही कंटेक्स्ट में ले लेता है। मनोर मनोरमा कहती है कि आप मुझे ऐसे ही रहने दीजिए, आप मेरी मदद मत कीजिए, लेकिन वो उसे कुछ अलग ही तरीके से ले लेता है। अब ये सारी बा, बातें वो उसे सुना चुका था श्यामा को। अब उसका रिएक्शन क्या होता है? श्यामा ने एक बार गहरी दृष्टि से दृष्टि से राम निहाल को देखा, वह चुप हो गया। श्यामा ने आज्ञा भरे स्वर में कहा, आगे और भी कुछ है या बस? और श्यामा समझदार थी, तो इतना कुछ सुनने के बाद वो अपना कुछ ओपिनियन देना चाहती थी, लेकिन वो पहले यह सुनिश्चित कर लेना चाहती थी कि राम निहाल अपनी सारी बातें कहते। तो वह कहता है कि आगे और भी कुछ कहने को है या फिर बस यहीं तक था? तो राम निहाल कहता है, हाँ और भी कुछ है, तो वही कहो ना। अब राम निहाल बाकी की बातें कहने लग जाता है। कहता हूँ, मुझे धीरे धीरे मालूम हुआ कि ब्रजकिशोर बाबू यह चाहते हैं कि मोहन लाल अदालत से पागल मान लिए जाएं और ब्रजकिशोर उनकी संपत्ति के प्रबंधक बना दिए जाएं, क्योंकि वे ही मोहन लाल के निकट संबंधी थे। भगवान जाने इसमें क्या रहस्य है, किंतु संसार तो दूसरे को मूर्ख बनाने के व्यवसाय पर चल रहा है। मोहन अपने संदेह के कारण पूरा पागल बन गया है। तुम जो ये चिट्ठियों का बंडल देख रही हो वह मनोरमा का है। अब वो और भी बातें करता है कि उसे लास्ट में यह सचमुच मालूम हो गया कि कि सचमुच जो मोहन बाबू सॉरी जो ब्रज किशोर है वो मोहन बाबू को पागल बना देना चाहता है और उसकी सारी प्रॉपर्टी हड़प लेना चाहता है। और उसी पे वो उसे कहता है कि मुझे नहीं पता कि इसमें कितनी सच्चाई है, इसमें कितनी मतलब इसमें कितना सच्चाई है, इसमें कितना कुछ है, लेकिन मुझे भी यही लगता है कि शायद सचमुच ब्रज किशोर जो है वो मोहन बाबू को पागल करार दे देना चाहता है और सचमुच मनोरमा को मेरी मदद की ज़रूरत है। और तुम जो ये चिट्ठियों का बंडल देख रही हो वह मनोरमा का है। मतलब मनोरमा ने उसे काफ़ी चिट्ठियाँ भेजी थी।
इसीलिए इतनी सारी चिट्ठियां भेजने के बाद उसे ये लग रहा था कि शायद मनोरमा उसे लाइक करती है, लेकिन ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं था। अब रामनिहाल फिर रुक गया। श्यामा ने फिर तीखी दृष्टि से उसकी ओर देखा। रामनिहाल कहने लगा, तुमको भी संदेह हो रहा है, सो ठीक ही है, मुझे भी कुछ संदेह हो रहा है। मनोरमा क्यों मुझे इस समय बुला रही है? और फिर जब रामनिहाल शांत हो जाता है तो वह श्यामा की ओर देखता है और श्यामा उसे देख रही थी। अब रामनिहाल कहते कि तुमको भी ऐसा लगता है ना कि मतलब जो मैं सोच रहा हूँ क्या तो तुम भी वही सोच रहे हो? अब इसी पे वो कहते हैं और वो यह कहता है कि मनोरमा मुझे इस समय क्यों बुला रही है? मतलब वो जो इतनी देर से सोच रहा था कि मनोरमा उसे अपना अपना शुभ चिंतक मानती है, मनोरमा चाहती है कि वो उसके पास आए, उसकी मदद करे, तो इसका मतलब वो उससे प्रेम करती है। तो यही चीज़ उसे यह लग रहा था कि शायद श्यामा भी यही सोच रही है कि मनोरमा रामनिहाल को से प्रेम करती है और वो चाहती है कि वो उसके पास आए और उसकी मदद करे। लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं था और अब ये टोटली इस चीज़ का ये हो जाता है, एंड हो जाता है। अब श्यामा ने हंसकर कहा, तो तुम क्या समझते हो कि मनोरमा तुमको प्यार करती है और वह दुष्चरित्रा है? छी राम निहाल, यह तुम क्यों सोच रहे हो? देखूं तो हाथ में यह कौन सा चित्र है, क्या मनोरमा का ही? और फिर वो कहती है कि तुम क्या सोचते हो कि वो तुमसे प्यार करती है और वह दुष्चरित्र है, मतलब वो क्या चरित्रहीन औरत है? छी, तुम ऐसी बातें सोच रहे हो। और ये फोटो किसका है, यह तो देखूं। कहते कहते श्यामा ने राम निहाल के हाथ से चित्र ले लिया। उसने आश्चर्य भरे स्वर में कहा, अरे यह तो मेरी ही है। तो क्या तुम मुझसे प्रेम करने का लड़कपन करते हो? यह अच्छी फांसी लगी है तुमको। मनोरमा तुमको प्यार करती है और तुम मुझको। मन के विनोद के लिए तुमने अच्छा साधन जुटाया हुआ है, तभी कायरों की तरह यहाँ से बोरिया बंधना लेकर भागने की तैयारी कर ली है। और जब वो देखती है फोटो को तो फोटो तो उसी की रहती है, तो वो समझ जाती है कि ये मुझसे प्यार करता है और उसे ये लगता है कि वो उससे प्यार करती है। तो वही यहाँ पे कहती है कि तुमने ये अच्छा साधन जुटा कर रखा है अपने आप को एंटरटेन करने के लिए, वो तुम्हें प्यार करती है और तुम मुझे, और इसीलिए तुम यहाँ से भागना चाहते हो कि जल्दबाजी में कायर बनकर जो सही लगे वही तुम यहाँ पे करना चाहते हो और इसलिए तुम यहाँ से भागना चाहते हो। राम निहाल हतबुद्धि अपराधी सा श्यामा को देखने लगा जैसे उसने कहीं भागने की राह ना हो। अब राम निहाल समझ गया था कि श्यामा सब कुछ समझ चुकी है, मतलब श्यामा का जो रिप्लाई था राम निहाल के ऊपर में, अब राम निहाल समझ चुका था कि किस टाइप का रिप्लाई उसे आ, आने वाला है, तो वह अब कुछ कर नहीं सकता था। अब श्यामा दृढ़ स्वर में कहने लगी, निहाल बाबू प्यार करना बड़ा कठिन है, तुम इस खेल को नहीं जानते, इस चक्कर में पड़ना भी मत। हाँ, एक दुखिया स्त्री तुमको अपनी सहायता के लिए बुला रही है, जाओ उसकी सहायता करके लौट आओ, तुम्हारा सामान यहीं रहेगा, तुमको अभी यहीं रहना होगा, समझे? अभी तुम्हें मेरी संरचना की आवश्यकता है, उठ उठो, नहा धो लो, जो ट्रेन मिले उसे पटना जाकर ब्रज किशोर की चालाकियों से मनोरमा की रक्षा करो और फिर मेरे यहाँ चले आना। यह सब तुम्हारा भ्रम था, संदेह था। और अब श्यामा उसे क्लियरली कह देती कि तुम जो ये सोच रहे हो कि वो तुमसे प्यार करती है इसलिए वो तुम्हें बुला रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है, यह तुम्हारा भ्रम है। वह बस तुम्हें अपना दोस्त मानती है और इसीलिए वो तुम्हें बुला रही है। और प्यार करना इतना आसान नहीं है, तुम इस खेल को नहीं जानते हो और इस चक्कर में पड़ना भी मत। हाँ, यह सच है कि वो तुम्हें अपनी दोस्त मानती है इसलिए वो तुम्हें बुला रही है, जाओ उसकी मदद करके आओ और यहीं पे रहना, तुम्हें यहीं यहीं पे रहना होगा। मतलब वो सिंपली कह देती है कि वो जो इतनी सारी बातें सोच रहा था, ख्याली पुलाव जो उसने पकाए हुए थे वह सब झूठे थे। वो उसे यही कहती है कि जाओ नहा धो लो, जो ट्रेन मिले उससे उसकी मदद करके आ जाओ, लेकिन तुम्हें यहीं पे रहना होगा। और अब तक जो तुम सोच रहे हो, जो तुमने मुझे बताया है, वह सब कुछ भ्रम है। रामनिहाल धीरे से उठकर नहाने चला गया और रामनिहाल भी समझ चुका था, उसके सामने में सब संदेह जो उसका था वो क्लियर हो चुका था। ठीक है, तो यहीं पे स्टोरी भी एंड हो जाता है। और ये स्टोरी में जो मेन चीज़ है वो ये है कि किसी के सामने अगर आप खुल के बात करते हैं तो उससे आपके मन में जो संदेह रहता है, आपके मन में जो ऊटपटांग विचार रहता है, उसका भी नाश हो जाता है। ठीक उसी तरीके से जैसे राम निहाल ने श्यामा के सामने अपनी सारी बातें कह दी, और अगर साथी सही हो, श्यामा जैसा हो, तो वह आपकी सभी चिंताओं को हटा देता है। तो वही यहाँ पे राम निहाल के साथ भी हुआ। और जो इसका टाइटल है संदेह, तो इसका मेन अगर आपसे पूछा जाए कि टाइटल क्या ठीक है, तो मेन तो बात तो यही है कि इसमें जो मेन जिस चीज़ को लेकर पूरा स्टोरी यहाँ पे चल रहा है वो एक संदेह है जो कि राम निहाल के मन में है कि शायद मनोरमा उससे प्यार करती है। ये सबसे बड़ा संदेह है। इसके साथ ही साथ छोटे बहुत और भी संदेह यहाँ पे हैं, जैसे मोहन बाबू संदेह करते थे अपनी पत्नी पे कि वह ब्रज किशोर से मिलकर उसे पागल बना देना चाहती है। फिर इसी के साथ साथ और भी यहाँ पे संदेह था। तो इसीलिए मेन यही दो कारण है कि मेन संदेह तो यहाँ पे हमें दिखाई दे ही रहा है। राम निहाल सोच रहा था कि मनोरमा उससे प्यार करती है और ये सबसे बड़ा संदेह था। और फिर दूसरा संदेह था कि ब्रज कि मोहन बाबू ये सोच रहे थे कि ब्रज किशोर के साथ मिलकर ब्रज किशोर के साथ मिलकर उसकी पत्नी उसके खिलाफ षड्यंत्र रच रही है, और इसी कारण है कि इसका नाम संदेह रखा गया है। ठीक है, सो यहीं पे एंड होता है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, एक सॉरी एक अगले वीडियो में एक अगले लेक्चर के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिए।